नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Vikas GK classes में। और रात की आठ बजे वाली क्लास में हम राजस्थान के अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पढ़ रहे थे दोस्तों, और 200 से सवा दो सौ क्वेश्चन हमने कंप्लीट कर दिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से। आज मैं आपके लिए एक स्पेशल स्पेशल पैक लेके आया हूँ दोस्तों, और इसमें होंगे मिक्स क्वेश्चन। मिक्स क्वेश्चन लेके आया हूँ, तीस क्वेश्चन मिक्स लेके आया हूँ, जिसमें नया राजस्थान भी होगा और पुराना राजस्थान भी होगा। तो उम्मीद करता हूँ सेशन आपको अच्छा लगेगा दोस्तों। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, लाइक ज़रूर करना, चैनल पे नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करना दोस्तों। आज का पहला क्वेश्चन अपना शुरू करते हैं आज की क्लास। समगांव कौन से ज़िले में है? समगांव कौन से ज़िले में होगा दोस्तों? Option A Jaisalmer right answer होगा। अगला क्वेश्चन आज का दोस्तों, दूसरा क्वेश्चन पूछा है, जोधपुर का महामंदिर उपासना स्थल है। जोधपुर का महामंदिर किसका मतलब उपासना स्थल है, ये बात अपने को पूछिए दोस्तों। ऑप्शन डी सही होगा, नाथ द्वारा संप्रद नाथ संप्रदाय का उपासना स्थल है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है तीसरा क्वेश्चन दोस्तों, पूछा आपसे तीसरा क्वेश्चन में, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान जयपुर के पॉलिटिकल एजेंट कौन थे? तो जयपुर के पॉलिटिकल एजेंट कौन थे दोस्तों, ये बात अपने को पूछी है। और जयपुर के पॉलिटिकल एजेंट थे दोस्तों, वो थे ऑप्शन बी विलियम ईडन थे जयपुर के पॉलिटिकल एजेंट। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, चौथा क्वेश्चन पूछा है आपसे चौथे क्वेश्चन में, निम्नलिखित ठिकानों में से किसने चौरी कर लगाया था? कुचामन, डीडवाना, भैंसरोडगढ़ और बिजोलिया। तो चौरी कर किसने लगाया था दोस्तों, ये आपको पता ही है, बिजोलिया के जो ठाकुर थे कृष्ण सिंह, उन्होंने ये लगाया था चंवरी कर दोस्तों। चंवरी कर होता है दोस्तों, शादी पे पाँच रुपए का कर किसानों से वसूल किया जाता था, किसी सामंत की या किसी अंग्रेज अधिकारी की लड़के या लड़की की शादी होती थी तो। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आज का पांचवा क्वेश्चन है, लोदरवा प्रसिद्ध है। लोदरवा प्रसिद्ध है, लोदरवा किसके लिए प्रसिद्ध है, ये बात पूछिए दोस्तों। तो लोदरवा जो होगा प्रसिद्ध होगा दोस्तों, ऑप्शन ए सही होगा, जैनियों के लिए। जैनियों के तीर्थ स्थल ज्यादा यहाँ है लोदरवा में, इसलिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों छठा क्वेश्चन है। छठे क्वेश्चन में पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा सिंचाई परियोजना जिला सुमेलित नहीं है? परवन जयपुर, सावन भादो कोटा, सोम कमला अंबा योजना डूंगरपुर, सोम कादर उदयपुर। तो कौन सा ऑप्शन सही नहीं है दोस्तों? ऑप्शन ए है जो वो सही नहीं है। परवन योजना ये बारह में पड़ती है दोस्तों, जयपुर नहीं है। अगला प्रश्न है, पूछा है दोस्तों, बातारी फुलवारी कितने खंडों में विभक्त है? बातारी फुलवारी ये किसकी रचना है दोस्तों? विजयदान, विजयदान देथा की, देथा की ये रचना है बातारी फुलवारी। और ये कितने खंडों में है दोस्तों? ऑप्शन डी सही होगा, चौदह खंडों में बातारी फुलवारी है। अगला प्रश्न देखिएगा, बातारी फुलवारी के बारे में जानकारी। बातारी फुलवारी राजस्थानी भाषा के विख्यात साहित्यकार विजयदान देथा द्वारा रचित एक लोक कथाएं हैं दोस्तों। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना, 2024 में किसी भी परीक्षा में आ सकता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिएगा, पूछा दोस्तों, शिव सुंदरम जलप्रपात किस नदी पर अवशिष्ट है? शिव सुंदरम जलप्रपात है वो कौन सी नदी पे है दोस्तों? ऑप्शन ए सही होगा, कावेरी नदी इसका राइट आंसर होगा दोस्तों। जी हाँ, कावेरी नदी पे शिव सुंदरम जलप्रपात है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं दोस्तों। नाइन क्वेश्चन पूछा आपसे, राजस्थान के राज्यपाल पदेन कुलाधिपति होते हैं। राज्यपाल किसके कुलाधिपति होते हैं दोस्तों? ऑप्शन ए सही होगा, राजस्थान के समस्त राज्य विद्यालय विश्वविद्यालयों के यानी यूनिवर्सिटी के कुलाधिपति कौन होते हैं दोस्तों? राज्यपाल होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, आज का ग्यारहवां प्रश्न पूछा है दोस्तों, खस की घास मुख्य रूप से राजस्थान में पाई जाती है। खस की घास कहाँ पाई जाती है दोस्तों, ये बात पूछी है। ऑप्शन डी सही होगा, भरतपुर टोंक वन विभाग में ये खस घास पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पूछा है आपसे, राजस्थान विधानसभा के प्रोटेम स्पीकर कौन थे? प्रथम प्रोटेम स्पीकर कौन थे राजस्थान विधानसभा के? ऑप्शन ए सही होगा, महाराव संग्राम सिंह राजस्थान विधानसभा के प्रथम प्रोटेम स्पीकर थे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बारहवां क्वेश्चन पूछा है दोस्तों आपसे। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है, निम्नलिखित में से किस षड्यंत्र केस में प्रताप सिंह बारहठ को कारावास दिया गया था? किस षड्यंत्र में प्रताप सिंह बार, बारहठ को यह कारावास यानी सजा हुई थी? ऑप्शन ए सही होगा, बनारस षड्यंत्र मुकदमा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आज का तेरहवां क्वेश्चन है। तेरहवें क्वेश्चन में पूछा है दोस्तों, निम्न में से राजस्थान के किस मुख्यमंत्री के कार्यकाल में सर्वाधिक बार राष्ट्रपति शासन लगा है? इमरजेंसी कौन से मुख्यमंत्री के काल में लगी है दोस्तों, ये बात अपने को पूछी है। ऑप्शन बी सही होगा, भैरव सिंह शेखावत के काल में सबसे ज्यादा राष्ट्रपति शासन लगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नोट करिएगा दोस्तों। अगला प्रश्न देखिएगा, चौदहवां क्वेश्चन पूछा है दोस्तों, राजस्थान के किस भाग में मक्का सर्वाधिक उत्पादन होता है? मक्का का सर्वाधिक उत्पादन राजस्थान के किस भाग में होता है दोस्तों? ऑप्शन ए होगा, दक्षिणी में दक्षिणी पूर्वी भाग में सर्वाधिक मक्का होता है दोस्तों।
अगला प्रश्न देखना, पंद्रहवां क्वेश्चन है दोस्तों। पंद्रहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राजनीतिक कार्यकर्ता संबंधी देसी राज्य सुमेलित नहीं है? कौन सा सुमेलित नहीं है दोस्तों? हरिमोहन माथुर करौली, गोपीलाल यादव भरतपुर, मथुरा दास माथुर मारवाड़ और कृष्ण दत्त पालीवाल धौलपुर। इनमें से तीन सही है और एक सही नहीं है दोस्तों। ऑप्शन ए सही नहीं है, हरिमोहन माथुर करौली से नहीं थे दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सोलहवां क्वेश्चन पूछा है दोस्तों, राजस्थान में कौन से जिले में जनसंख्या घनत्व सौ व्यक्ति प्रति किलो वर्ग किलोमीटर से कम पाया जाता है? यानी एक किलोमीटर में सौ व्यक्तियों से भी कम राजस्थान में जो जनसंख्या निवास करती है वो कौन सा होगा? जैसलमेर पाली, जैसलमेर पाली बाड़मेर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सत्रहवां क्वेश्चन पूछा आपसे, भील जनजाति के पुरुष कमर पर जो वस्त्र लपेटा जाता है उसे क्या कहते हैं? भील जनजाति के लोग है ना जो कमर पे ये वस्त्र लपेटते हैं उसे कहते हैं खोयतू दोस्तों। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारहवां है दोस्तों, सीमा सुरक्षा बल द्वारा जनवरी 2022 में राजस्थान की सीमा पर कौन सा अभियान चलाया गया था? तो अब सीमा सुरक्षा बल कौन सा अभियान चलाती है दोस्तों? पाकिस्तान से इधर से अपने पाकिस्तान से घुसपैठ ना हो इसलिए राजस्थान में बीएसएफ है ना वो अभियान चलाती है, ऑपरेशन सर्द हवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, उन्नीसवां क्वेश्चन है, पूछा आपसे, मूंगफली के उत्पादन में राजस्थान का भारत में कौन सा स्थान है? मूंगफली तुम्हें पता ही है दोस्तों, सबसे ज़्यादा राजस्थान में ही होती है, द्वितीय स्थान पे है मूंगफली के उत्पादन में। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, बीसवां क्वेश्चन है, बीसवां क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, चित्तौड़गढ़ स्थित विजय स्तंभ पर पहला स्मारक डाक टिकट कब जारी किया गया था? पहला स्मारक डाक टिकट, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नोट करिएगा दोस्तों, ये डाक डाक टिकट कब जारी किया गया था? ऑप्शन ए उन्नीस सौ उनचास को विजय स्तंभ पर पहला डाक टिकट जारी हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थलाकृति अवशिष्ट सही नहीं है? यानी सही नहीं है। बाकर, पूर्वी सिरोही, उड़िया पठार, माउंट आबू, लासड़िया पठार, राजसमंद, बोराट पठार, कुंभलगढ़ से गोगुंदा के मध्य। तो कौन सा सही नहीं है दोस्तों? लासड़िया पठार सही नहीं है, राजसमंद में नहीं है दोस्तों। अगला प्रश्न देखिएगा, आज का बाईसवां क्वेश्चन है दोस्तों, पूछा है जनसंख्या 2011 के अनुसार राजस्थान में लिंगानुपात है, राजस्थान में लिंगानुपात कितना है दोस्तों? ऑप्शन डी होगा सही, राष्ट्रीय औसत से, राष्ट्रीय औसत से 15 बिंदु कम है दोस्तों। आज का तेईसवां क्वेश्चन है दोस्तों, पूछा है आपसे, राजस्थान राज्य पर्यावरण नीति किस वर्ष घोषित की गई थी? राजस्थान राज्य पर्यावरण नीति किस वर्ष घोषित की गई थी? ऑप्शन बी सही होगा, 2010 में ये नीति घोषित की गई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मार्क करिएगा दोस्तों इस क्वेश्चन को।
चौबीसवां क्वेश्चन है दोस्तों आज का, और ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। पूछा है अडानी हाइब्रिड की सहायक कंपनी ने किस स्थान पर भारत का पहला पवन सौर हाइब्रिड पावर प्लांट स्थापित किया है? अडानी की कंपनी है दोस्तों, उसने कहाँ पर ये प्लांट स्थापित किया है दोस्तों? ऑप्शन डी सही होगा, जैसलमेर में अडानी ने ये प्लांट लगाया है। पच्चीसवां क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, पूछा गया आपसे राजस्थान में नगर पालिका अध्यक्ष के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पर विचार करने के लिए किसी बैठक के गठन के लिए गणपूर्ति उसमें मतदान के हकदार व्यक्तियों की कुल संख्या होती है। कितनी कुल संख्या होती है दोस्तों, ये हमें पूछा है। ये होगा ऑप्शन ए एक बटे तीन यानी एक तिहाई गणपूर्ति संख्या होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है छब्बीसवां क्वेश्चन दोस्तों, और छब्बीसवें क्वेश्चन में पूछा गया है राजस्थान में राज्य वित्त आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मार्क करना दोस्तों। ये क्वेश्चन 2023 में तीन परीक्षाओं में आया है दोस्तों, तीन परीक्षाओं में कौन थे दोस्तों? ऑप्शन सी होगा के के गोयल, के के गोयल इसके अध्यक्ष थे दोस्तों, वित्त आयोग के पहले अध्यक्ष थे के के गोयल। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बडार क्या है? बडार क्या है दोस्तों, ये बात अपने को पूछी है। और बडार होती है विवाह पर, बडार होती है दोस्तों विवाह पर आयोज्य भोज, विवाह पर जो आयोज्य भोज का आयोजन किया जाता है वही बडार होती है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है अपना, और तब तक के लिए दोस्तों बात याद दिला दूं, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना, और ये वीडियो मिक्स क्वेश्चनों की वीडियो कैसी लगी दोस्तों ये बात हमें कमेंट में ज़रूर बताना, ताकि मैं ये सीरीज कंटिन्यू रख सकूं, वरना फिर मैं रोज़ाना राजस्थान की टॉपिक वाइज सीरीज चलती है वैसे ही मैं आपको कराता रहूं। मुझे सजेशन जरूर देना दोस्तों। और अट्ठाईसवां क्वेश्चन है दोस्तों, इस क्वेश्चन का उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। राजस्थान में सीमेंट का प्रथम कारखाना कहाँ स्थापित हुआ था? कहाँ स्थापित हुआ था दोस्तों? 1913 की बात है, इतना बता देता हूँ। और इसका ऑप्शन आपको कमेंट में उत्तर देना है दोस्तों। तब तक के लिए वीडियो लाइक कर देना दोस्तों, चैनल पे नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करना, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में या किसी स्टडी ग्रुप से जुड़े हो दोस्तों तो आप वहाँ भी इसे शेयर करना दोस्तों। आपका एक लाइक he मुझे बहुत मोटिवेट देता है दोस्तों, मोटिवेशन अंदर से प्रेरित करता है नई नए वीडियो बनाने के लिए। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।